रेगिस्तान स्क्वाइर का इतिहास, रेगिस्तान उजबेकिस्तान के शहर, समरकंद में स्थित एक प्रमुख चौक है, यहां के वैशिष्ट पूर्ण वास्तुकला और एतिहासिक महत्व ने इसे एक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल बना दिया है, जहां हर साल हजारों यात्र रेगिस्तान स्क्वाइर में तीन मदरसे बाद में पंद्रवी और सत्रवी शताबदी के बीच बनाए गए थे, रेगिस्तान स्क्वाइर के आसपास तीन मदरसे हैं, यह तीनों समरकंद शहर के मुख्या करशन हैं, रेगिस्तान के आसपास के मदरसे दो शासकों द्वारा अलग-अलग युगों में बनाए गए थे उन मदरसों के नाम पहला उलूग बेग मदरसा दूसरा शेरद और मदरसा तीसरा तिलिया कोरी मदरसा रेगिस्तान का नाम फारसी भाषा से आया है जिसका मतलब होता है रंगी भरा चौक या रंगों से भर पूर जग है लेगिस्तान के चारों तरफ तीन बड़े मदरसों का निर्मान हुआ है उलूग बेग मदरसा शेरद और मदरसा तिलिया कोरी मदरसा पहला उलूग बेग मदरसा पंद्रहवीन सदी में निर्मित, गणित, जोतिश और विज्ञान के लिए एक प्रसिद्ध मदरसा था उलूग बेग एक प्रसिद्ध खगोल्ज और गणित जथे दूसरा, शेरद और मदरसा के द्वार पर शेर और घायले, टाइगर और डियर की एक नकाशी है जिसे शेरद और शेरवाला के नाम से जाना जाता है ये नकाशी कुछ उलेमा द्वारा घलत मानी जाती थी क्योंकि शेर और घायले को तस्वीर में पकड़ना मना है तिलिया कोरी मदर्सा के अंदर का अंदरूनी हिस्सा सोने से सजा हुआ है इसलिए इसे तिलिया कोरी का नाम मिला जिसका मतलब होता है सोने की उद्यान रेगिस्तान UNS को विश्व धरोहर स्थल है जिसका मतलब है कि यह एक विश्व विख्यात सनरक्षणी स्थल है और इसे सुरक्षित रखने की जरूरत है रेगिस्तान का रोशन मेला खास तोर पर रात को यहां के बड़े भवनों की नकाशी और मूर्तिकला को रोशनी से सजाता है जो एक खास अनुभव है अब तक अपने जाना रेगिस्तान स्क्वायर की विशेश्टाएं अब आप जानेंगे रेगिस्तान स्क्वायर की कुछ रोचक तत्य चौक के निर्मान से पहले वहाँ एक नदी थी जो सूख गई थी और केवल उसकी रेत बची थी रेगिस्तान का आर्थ है रेत और बजरी से भरी भूमी इसी लिए इसे रेगिस्तान कहा जाता है ये शांदार चौराहा समरकंद शहर का केंद्रिय चौराहा था और शुरू से ही इसके आसपास मदर्से की इमारते नहीं थी पुराने दिनों में मुख्य चौराहे लोगों के सामाजिक जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते थे और उन्हें समुदाय की धड़कन माना जाता था शहर के मुख्य चौराहे पर कई महत्वपूर्ण कार्यक्रम आयोजित किये गए रेगिस्तान स्क्वायर इसनियम का अपवाद नहीं था उस समय शहर के शासक सरकारी बयानों की घोशना करने के लिए रेगिस्तान स्क्वायर का उपयोग करते थे और लोग खान के आदेशों के बारे में सुनने और जानने के लिए आदी थे